दोस्तो नमस्कार फिर से एक नए बिजनेस आइडिया के साथ इस वीडियो में मैं आप लोगों का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तो इस वीडियो मैं एक ऐसे बिजनेस के बारे में पताया हूँ जिसका इस्तिमाल आप अपने घरों में जरूर किये होंगे दोस्तो मैं बात कर रहा हूँ आइरन नेल का यानि की लोहे की कील का दोस्तो किसी भी हाड़वेर का बिजनेस कभी घाटा नहीं पहुचाता अगर आप आइरन नेल का प्रोडक्शन करते हैं और वो मार्केट में सप्लाई नहीं कर पाते हैं और प्रोडक्शन किया सारा माल खराब हो जाता है फिर भी भंगर वाले को देने से आधा पैसा वापस मिल जाता है दोस्तो आपको पता होगा कि आइरन नेल का डिमांड बहुत जादा है और इसकी डिमांड कभी खत्म भी नहीं होगी इसलिए अगर आप इसका प्रोडक्शन करते हैं तो शुरुवाती तर पर आपको माल सप्लाई करने में थोड़ी मुश्गिलों का सामना करना पड़ सकता है लेकिन बाद में धीरे-दीरे मार्केट में रनिंग होने के बाद फिर इसमें पैसा ही पैसा है तो दोस्तो अगर आप इस बिजनेस को सुरू करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखे इस वीडियो में मैं आपको बिजनेस से समन्दित सभी परकार की जनकारी के बारे में बताया हूँ दोस्तो वीडियो आगे बढ़ाने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट भी करूगा कि अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक, सेर एवं साथ में इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अगर पसंद ना आए, तो इस चैनल पर बहुत सारे ऐसे वीडियो हैं, जो की अलग-अलग तरह के बिजनेस के बारे में जनकारी देते हैं, उसके लिए आप हमारे चैनल के नाम पर क्लिक करके हमारे वीडियो देख सकते हैं दोस्तो इस बिजनेस को सुरू करने के लिए सबसे पहले हमें नेल वायर मेकिंग मसीन की जो रहत होगी ये मसीन जो है नंबर के हिसाब से होती है, तिन नंबर, चार नंबर और पांच नंबर इस बिजनेस में बहुत ज्यादा फैदा होता है, फैदा होने का कारण है कि आप 35 से 40 रुपे केजी तक आप नेल वायर लेंगे और मेकिंग होने के बाद यानि कि किल बनने के बाद नेल बनने के बाद इसकी किमत दूगनी हो जाती है 60 रुपे केजी, 70-80 रुपे केजी, जबकि इसमें एक्ष्टा खर्चा कोई नहीं है, बस आपका बिजली, पानी, लेवर इतना में आप इसे दूगने, यानि कि अगर 40 रुपे केजी लेते हैं तो 60 रुपे केजी तो सेल करी सकते हैं इसलिए इस बिजनेस में कुछ ज़्यादा ही फैदा है, यहाँ पे देखिए यहाँ भी है, यहाँ 42 रुपे केजी दोस्तो, मैं आपको यह भी बता दूँ कि इस बिजनेस में दी गई सभी जनकारी, नीच पेपर और इंटरनेट के माध्यम से ली गई जनकारी पर अधारित है दोस्तो, अगर आप इस बिजनेस को सुरू करना चाहते हैं, तो अपनी सुजिबुच से ही सुरू करें क्योंकि बिजनेस तो हर कोई उनाफे के लिए सुरू करता है, लेकिन उसे कभी कभी लॉस का भी सामना करना पड़ता है दोस्तो, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो, तो आप इस वीडियो को लाइक शेयर एवन साथ में इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, धन्यवाद